Hello everyone, welcome back to my channel. तो जी आज हम सीखने वाले हैं लखनवी chikankari Kurti के लिए अस्तर बनाना, लाइनिंग बनाना। जैसे मार्केट में आप लोगों को मिलती है, मैं उस तरह की बनाऊंगी। और इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ये कॉटन का फैब्रिक लिया है और ये डेढ़ मीटर फैब्रिक है। और हेल्पफुल हो वीडियो और पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले हम इसको बनाने के लिए कुर्ती का नाप लेंगे। तो जो हमारी कुर्ती है उसको हमने इस तरह से ऐसे बिछा लेना है बिल्कुल स्ट्रेट। और अब हम इसकी लंबाई का नाप लेंगे। तो जो हमारी लंबाई है वो आ रही है करीबन छियालीस इंच। तो आपने इससे कम ही रखनी है अपनी लाइनिंग, इससे ज़्यादा नहीं रखनी है, इस बात का ध्यान रखना है। और अब हम इसका जो है शोल्डर मेज़र करेंगे। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक जो है हमारा शोल्डर करीबन आ रहा है साढ़े चौदह, बट मैं चौदह लूँगी क्योंकि ये लिटिल लूज़ है मेरे लिए। अगर आपकी कुर्ती है कोई और आपको बिल्कुल फिट है तो आप उसके अकॉर्डिंग ही लें, बट ये मेरे को लिटिल लूज़ है तो मैं यहाँ पर चौदह इंच लूँगी। और अब हम नेक नापेंगे। तो जो हमारा नेक है वो है छः इंच का। ये देखिए इस तरह से भी मैंने इसको मेजर किया है और इस तरह से भी मैं इसको मेजर करूंगी। तो जो हमारा खुला वाला पोर्शन है वो है छः इंच। तो हमने छः इंच से बड़ा तो गला बनाना है बट छोटा नहीं बनाना है। और अब हम ब्रेस्ट नाप मेजर करेंगे। तो जो ब्रेस्ट है हमारी वो आ रही है करीबन बीस इंच। और अब देखिए ऊपर से लेके नीचे तक चौदह इंच पर इस तरह से, और ऐसे मैं यहाँ पर वेस्ट लाइन पे नापूंगी। तो वेस्ट लाइन है जो हमारी वो है अठारह इंच। और जो हमारी हिप है, ये देखिए यहाँ से जो हमारी हिप है वो आ रही है करीबन 21 इंच, बट मैं 20 रखूंगी क्योंकि ये लिटिल लूज़ है मेरे लिए। आपको मैं बार बार बता रही हूँ, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और जो हमारा बॉटम है वो आ रहा है यहाँ पर 22 इंच, बट मैं 21 लूँगी क्योंकि ताकि जो हमारी लाइनिंग है वो हमारी कुर्ती के अंदर ही अंदर रहे, उससे बाहर ना निकले। तो सबसे पहले हमने अपने कपड़े को इस तरह से खोल लेना है। ये देखिए इस तरह से हम अपने कपड़े को खोल लेंगे। और ये देखिए मैंने इसको पहले डबल फोल्ड में ऐसे बिछाया है। और अब इन दोनों को इस तरह से मैं पहले बिल्कुल स्ट्रेट कर दूंगी इसको बिल्कुल, ताकि कोई श्रिंक ना रहे। और ऐसे मैं इसको फोर्थ फोल्ड कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल अच्छे से आपने इसको बिछा लेना है। देखिए मैं आपको दिखा भी देती हूँ यहाँ पर। ये देखिए वन टू और थ्री एंड फोर। देखिए हमने इसको फोर्थ फोल्ड में बिछा लिया है क्योंकि मैं फ्रंट और बैक एक साथ कट करूँगी। और अब जो हम हमारी लेंथ है इसमें वो आ रही है इकतालीस इंच, और जो हमारी कुर्ती की लेंथ थी वो थी छियालीस इंच। तो ये पाँच इंच छोटा है तो ये अच्छे से चलेगा, बड़ा नहीं चलेगा। तो अब हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो जो हमारा शोल्डर था वो था चौदह इंच, तो हम हमेशा शोल्डर का हाफ करते हैं तो हाफ आएगा हमारा सेवन इंच। तो सेवन इंच पर हमने ऐसे निशान लगाना है। और अब इस साइड से भी हम सेवन इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे और अब इस साइड से भी हम सेवन इंच पर ऐसे निशान लगाएंगे और इस साइड से भी। तो हम क्या करते हैं, जितना भी हमारा शोल्डर आता है ना उसका हम हाफ करते हैं। तो हमारा यहाँ पर चौदह था तो उसका हाफ किया मैंने सेवन इंच। तो सेवन इंच का मैं ऐसे एक बॉक्स ड्रॉ कर लूँगी यहाँ पर। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से सेवन इंच का हमने एक बॉक्स बना लेना है।
ये देखिए इस तरह से। और अब मैं जो हमारी वेस्ट लाइन होती है उसका निशान लगाऊँगी तो ऊपर से यहाँ पर चौदह इंच पर मैं ऐसे निशान लगाऊँगी, इधर से भी। और अब इन दोनों निशानों को मैं आपस में मिला दूँगी। तो ये जो हमारा निशान है, ये हमारी वेस्ट लाइन का निशान है। ये देखिए इस तरह से। और अब मैं हिप का निशान लगाऊँगी तो जो हमारी हिप है वो यहाँ पर मैं देखिए साढ़े इक्कीस पे इस तरह से निशान लगा रही हूँ, क्योंकि जो हमारा हाफ़ इंच है वो हमारे सिलाई में चला जाएगा तो ये इक्कीस रह जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से मैं साढ़े इक्कीस पर यहाँ पर भी निशान लगाऊँगी। और अब इन दोनों निशानों को भी मैं आपस में ऐसे मिला दूँगी। ये देखिए इस तरह से। और अब हम क्या करेंगे ये देखिए जो हमारा बॉटम है वो मैं साढ़े दस रखूँगी तो यानी कि जब हम इसे खोलेंगे तो ये इक्कीस आ जाएगा। तो ये देखिए साढ़े दस पे मैंने निशान लगा दिया है इस तरह से। और अब जो हमारी ये ब्रेस्ट लाइन थी इसको भी मैं ऐसे बढ़ा देती हूँ ताकि मार्किंग करने में आसानी हो। अब हम चेस्ट या ब्रेस्ट जो भी आप कहते हैं उसका निशान लगाएँगे तो वो आ रही थी हमारी बीस तो हम उसका हाफ़ करेंगे तो आएगा दस। तो देखिए दस इंच पर हमने ऐसे निशान लगाना है और एक इंच जो है मैं मार्जिन का प्लस कर दूँगी। ज़्यादा मार्जिन लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये लाइनिंग है। और अब जो हमारी वेस्ट लाइन थी वो आ रही थी अट्ठारह तो हम अट्ठारह का हाफ़ करेंगे तो आएगी हमारी नौ इंच। तो देखिए नौ इंच पर मैं इस तरह से ऐसे निशान लगा दूँगी और एक इंच अगेन मैं मार्जिन का प्लस कर लूँगी। और अब जो हमारी हिप थी वो भी आ रही थी बीस तो मैं दस लूँगी और यहाँ पर मैं जो है डेढ़ इंच मार्जिन प्लस करूँगी। और अब नीचे तो हमने निशान लगा ही लिया था साढ़े दस पर, और यहाँ पर भी मैं डेढ़ इंच मार्जिन प्लस करूँगी क्योंकि यहाँ पर मैं जो हमारा दामन होता है उसको मैं फोल्ड करूँगी जो चाक होते हैं इसलिए। अब देखिए इस तरह से ऐसे तिरछा इंची टेप रखते हुए करीबन हाफ़ इंच अंदर हमने ऐसे निशान लगाना है और यहाँ से डेढ़ इंच पर हम इस तरह से ऐसे तिरछा निशान लगाएँगे। ये देखिए डेढ़ इंच पर हम इस तरह से तिरछा निशान लगाएँगे और अब इसको हम जो है आर्म होल की गुलाई दे देंगे। ये देखिए इस तरह से। सूट में जो होता है हम फ्रंट साइड ज़्यादा रखते हैं और बैक साइड कम रखते हैं, बट ये अस्तर है तो इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, हम बराबर ही रखेंगे। और अब जो हमारा नेक है वो मैं चार इंच चौड़ाई रख रही हूँ, ये देखिए इस तरह से आठ इंच। वैसे हमारी छः इंच थी बट मैं आठ इंच रख रही हूँ यहाँ पे ताकि हमारा सूट से बाहर ना निकले। और यहाँ से हमने कंधी का हाफ़ इंच पर ऐसे निशान लगाना है और इन दोनों निशानों को हम ऐसे मिला देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब जो हमारा फिटिंग वाला निशान था उसको फिटिंग वाले निशान से मैं इस तरह से ऐसे मिला दूँगी और जो हमारा मार्जिन वाला निशान था उसको मार्जिन वाले निशान से ऐसे मिला दूँगी। ये देखिए इस तरह से। इधर भी हम ऐसे ही करेंगे सेम। और अब नीचे हिप से लेकर बॉटम तक भी जो हमारा फिटिंग वाला निशान है उसको फिटिंग वाले निशान से और मार्जिन वाले निशान को मार्जिन वाले निशान से, ये देखिए इस तरह से। और अब देखिए अगर मेरी इसमें लाइन ये जो नीचे किनारी है ये नहीं होती तो मैं इसका बॉटम भी फोल्ड करती, बट मेरे में किनारी है तो मैं नहीं करूँगी। अगर आपके में किनारी नहीं है तो आपने बॉटम का भी निशान लगाना है, बॉटम भी फोल्ड करना है नीचे से। अब देखिए मैं इसको जैसे जैसे मैंने निशान लगाए हैं मैं उसको कट कर दूंगी। और हाँ, अगर आप लोगों को सूट की कटिंग और स्टिचिंग देखनी है तो उसका फुल ट्यूटोरियल मैंने अपने चैनल पे जो है शेयर किया हुआ है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग चेक कर लेना। इसकी भी कटिंग सूट की तरह ही है बट थोड़ा सा अलग है, जैसे कि आर्म होल में और नीचे बॉटम पर तो उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप लोग चेक कर लीजिएगा। तो देखिए हमने इसको अब ऐसे कट कर देना है, ये देखिए इस तरह से। तो अब ये हमारी जो है लाइनिंग की कटिंग हो चुकी है और अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हमने इस तरह से ऐसे इसको फोल्ड करना है और यहाँ पर हमने कट लगा देनी है वेस्ट लाइन का और यहाँ पर हिप का, ताकि हमें पता चल जाए कि हमने चाक कहाँ से फोल्ड करने हैं। अब हम इसका नेक का निशान लगाएँगे। तो जो हमारा नेक है उसकी जो लंबाई है मैंने यहाँ पर वो साढ़े छः इंच रखी है, क्योंकि हाफ इंच हमारा मार्जिन में चला जाएगा और छः इंच हमारा नेक रह जाएगा। तो देखिए छः इंच पर मैं यहाँ से निशान लगाऊँगी और साढ़े छः इंच पर, सॉरी, और साढ़े छः इंच पर ही मैं यहाँ पर निशान लगाऊँगी। और जो इसकी चौड़ाई है वो मैंने यहाँ पर चार इंच रखी है और इस तरह से ऐसे चार इंच चौड़ा और साढ़े छः इंच लंबा मैं एक बॉक्स बना लूँगी और अब इसको शेप दे दूँगी नेक की और अब मैं इसको कट कर लूँगी। मैं इसको बिना बुकरम वाला बनाऊँगी, इसलिए मैं पहले से ही कट कर रही हूँ। अगर आप बिना बुकरम वाला नहीं बनाते हैं तो वो आपको बुकरम पे कट करना होता है। तो देखिए मैंने इसको कट कर दिया है और अब मैं इसे आपको खोल कर दिखाती हूँ। ये देखिए कुछ इस तरह से दिखेगा ये। ये देखिए अब जो हम, अगर यहाँ पर जो पतली स्टेप्स वाला होता है, हर लोग वो पहनना पसंद नहीं करते हैं, तो मैंने इसको इसलिए इस तरह से बनाया। अगर आपको वो वाला भी सीखना है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बताएं, मैं आपको वो वाला भी बता दूंगी। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर जो है आड़ी पट्टियाँ काटेंगे। ये देखिए मेरा जो कपड़ा बचा था उस पर मैंने स्केल को इस तरह से तिरछा रखा है, ये देखिए इस तरह से। और अब मैं एक लाइन यहाँ पर ऐसे ड्रॉ कर लूँगी, ये देखिए इस तरह से। और जो हमारी स्ट्रिप्स हैं उसकी चौड़ाई मैं करीबन यहाँ पर पौने दो इंच रखूँगी। तो देखिए मैंने एक निशान लगा लिया है अंदाजे के लिए और अपने स्केल की हेल्प से ही मैं ये जो है ऐसे निशान लगा लूँगी। ये पट्टियाँ हमने नेक और जो हमारा आर्म होल होगा बाजू, उसको फोल्ड करने के लिए काम आएंगी। और आप आड़ी ही पट्टियाँ काटें, अगर आप सीधी पट्टियों से बनाएंगे तो आपका कभी भी फिनिशिंग से नहीं बनेगा और अगर आप आड़ी पट्टी से बनाएंगे तो बहुत अच्छे से बैठेगा। तो देखिए उसी तरह से जो है मैं यहाँ पर पाँच छः पट्टियाँ पर निशान लगा लिया है और देख सकते हैं आप लोग इसकी चौड़ाई जो है वो पौने दो इंच है। और अब इन पट्टियों को मैं कट कर दूंगी। मैं आपको बार बार बता रही हूँ, जो आड़ी पट्टियाँ हैं उसी से हम जो है नेक वगैरह बना सकते हैं। अगर आप सीधी पट्टी से बनाएंगे तो कभी भी नहीं बनेगा। तो अब हमने इसको सिंपली कट कर लेना है इन सारी पट्टियों को। ये देखिए इस तरह से मैं इनको कट कर लूँगी। तो अब आप लोग देख सकते हैं मैंने सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं और अब हम इसको सिलना शुरू करते हैं। तो अब हम सबसे पहले इस पर नेक बनाएंगे। तो देखिए मैं दोनों पार्ट को ऐसे अलग कर लूँगी। ये देखिए मैंने फ्रंट पार्ट ले लिया है और अब मैं इसका नेक बनाऊंगी सबसे पहले। तो जो हमने स्टेप्स काटी थी, जो हमने पट्टियाँ काटी थी, उसको हमने लेना है। ये देखिए इस इस तरह से। और आगे से ये टेढ़ी है तो इसको मैं कट कर कर ऐसे सीधा कर दूंगी। ये देखिए इस तरह से। और अब इसको मैं ऐसे डबल फोल्ड करूँगी और जो हमारा ये जो हमारी लाइनिंग है, इसका मैंने फ्रंट साइड आगे रखा है। ये देखिए फ्रंट साइड पे आपने इस तरह से ऐसे पट्टी को ऐसे रखना है डबल फोल्ड करके और यहाँ से सिलाई करते जाना है, ताकि जब हम इसको पलटें तो ये उल्टी साइड चला जाए तो इसलिए हमने सीधे पर रखना है। ये देखिए इस तरह से हम रखेंगे और इस तरह से ऐसे सिलते जाएँगे। और सिलते वक्त आपने ध्यान रखना है कि आपकी सिलाई छोटी और मज़बूत हो और आपने पट्टी को खींचना नहीं है, क्योंकि ये आड़े कपड़े में है तो ये खिंचती है। तो आपने सहारे सहारे से बिल्कुल ऐसे मतलब रखते हुए आपने सिलते जाना है। अगर आप इसको खींच देंगे तो इसमें झोल आ जाएगी और आपका नेक ठीक से नहीं बैठेगा। तो आपने खींचना नहीं है, बिल्कुल आराम आराम से इसको बिल्कुल अच्छे से इसके साथ ऐसे रखते जाना है नेक के साथ और फिर सिलाई लगाते जाना है। ये देखिए इस तरह से। और जब आप नेक बनाएँ तो जो जो आपका फ्रंट साइड होगा वो आपने आगे रखना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और तो ये देखिए हमने इस तरह से जो है अपनी पट्टी को यहाँ पर सिल दिया है और यहाँ पर हम पक्का करके इसको ऐसे निकालेंगे। और अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है मैं उसको कट कर दूँगी। और अब हम यहाँ पर ऐसे, ये देखिए यहाँ पर जो है मैं इस पर ऐसे कट लगाऊँगी। और ये कट लगाते वक्त आपने ध्यान रखना है कि आपकी सिलाई ना कटे। ये कट लगाने से क्या होता है, जब आप इसको फोल्ड करेंगे तो ये बहुत अच्छे से बैठ जाएगा पीछे की साइड, इसलिए हम ये कट लगाते हैं। और अब हम क्या करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह है, जो धागे हैं, उनको हम कट कर देंगे। और अब इस नेक को मैं ऐसे पीछे की साइड ऐसे पलट दूँगी पट्टी को, और यहाँ पर बिल्कुल किनारे पर जो है मैं इस पर टॉप स्टिच जिसे कहते हैं हम, वो सिलाई लगाऊँगी। ये देखिए यहाँ पर। और ये वाली सिलाई आप बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ और छोटी और पक्की लगाएँ, तभी आपका जो नेक है वो देखने में बहुत खूबसूरत लगेगा। आप इसके, आप इसे सिर्फ लाइनिंग की तरह ही नहीं, आप अगर किसी मतलब अपने सूट का नेक बनाना चाहते हैं तो आप वो भी इसी तरह से बना सकते हैं पट्टी से। तो देखिए हमने बिल्कुल ऊपर इसके टॉप स्टिच लगा दी है और अब जो भी एक्स्ट्रा है मैं उसको कट कर दूंगी। और आप लोग देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारा बनकर तैयार हुआ है। और पीछे से ये कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखिए, आप चाहे तो यहाँ पर हैंड स्टिच या तुरपाई जिसे कहते हैं वो भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर सिलाई ही लगा रही हूँ क्योंकि ये हमारा कुर्ती के अंदर रहेगा, ये हमारी लाइनिंग है तो ये दिखना तो है नहीं, तो इसलिए मैं इस पर सिलाई ही लगा दूंगी। और अगर आप सूट वगैरह पर इस तरह का नेक बनाएं पट्टी से तो आपने यहाँ पर तुरपाई करनी है ताकि उसको देखने में और ज़्यादा फिनिशिंग आए। तो देखिए हमने ये वाली सिलाई भी लगा दी है और अब जो हमारा नेक है वो बनकर तैयार है, आप लोग देख सकते हैं। जो भी एक्स्ट्रा है मैं उसको कट कर दूंगी और आप फिनिशिंग देख सकते हैं नेक की कितने अच्छे से आई है। अब इसी तरह से मैं बैक साइड का भी बना लूँगी। ये देखिए मैंने जो हमारा नेक है उसको उल्टा रखा है, मतलब उल्टे सूट को रखा है, लाइनिंग को हमने उल्टा रखा है। ये देखिए इस तरह से। और अब जो हमारा दूसरा वाला पार्ट था बैक पार्ट, उसको भी मैंने सिल लिया है और इसको मैंने सीधा रखा है और उसको मैं इसके ऊपर ऐसे रखूँगी और अब मैं कंधियाँ जोड़ूंगी। तो सीधे सीधे को मिलाते हुए मैं कंधियाँ जोड़ रही हूँ, आप लोग देख सकते हैं।
इस तरह से। और ये हमारा सीधा है तो इसलिए बिल्कुल किनारे पर मैं कंधी जोड़ूँगी, क्योंकि इसको ना मैं, जो हमारी चोर सिलाई होती है ना, जिसे कहते हैं हम, वो मैं सिलूँगी यहाँ पर, ताकि जो हमारी कंधी है उसमें फिनिशिंग आए। तो देखिए सीधे सीधे को इस तरह से ऐसे मिलाते हुए हमने बिल्कुल किनारी पर ऐसे कंधी जोड़नी है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से हमने सिलाई लगानी है। और अब जो दूसरी वाली कंधी है उसको भी हम इसी तरह से फोल्ड मतलब सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको पकड़ना है और जैसे हमने अभी पहले वाले पे लगाई थी, बिल्कुल किनारे पर लगाएँगे, हमने कोई मार्जिन नहीं छोड़ना है, कुछ नहीं छोड़ना है, बिल्कुल किनारे पर लगाना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये तो हमने फ्रंट साइड पर सिलाई लगाई है। ये देखिए मैं आपको खोल के दिखाती हूँ, ये कुछ इस तरह से दिखेगा। ये देखिए इस तरह से। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको पलट कर उल्टा कर देंगे। ये देखिए इसको हम ऐसे पलट कर इस तरह से ऐसे उल्टा कर देना है। ये देखिए ऐसे। और अब हम कंधी को ऐसे पकड़ेंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब यहाँ से हम जो है हाफ इंच करीबन छोड़ते हुए जितना हमने मार्जिन छोड़ा था वहाँ पर सिलाई लगाएँगे। ये देखिए इस तरह से हम करते हुए इसको ऐसे सिलाई लगाएँगे। ऐसे कंधी जोड़ने से क्या होता है कि आपको ना ओवरलॉक वगैरह की ज़रूरत नहीं होती है और आपके धागे वगैरह नहीं निकलते हैं अगर आप इस तरह से कंधी जोड़ते हैं तो। तो ये देखिए हम यहाँ पर अब करीबन अपना मार्जिन का निशान हाफ इंच छोड़ते हुए या हाफ इंच से कम हल्का सा और इस तरह से ऐसे सिलाई लगा लेंगे। अभी मैं आपको फिनिशिंग दिखाऊंगी इसकी। ये देखिए आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं कितनी अच्छी आई है और ये हमारा उल्टा साइड है, तो इसमें से कोई भी धागे वगैरह भी नहीं निकलेंगे और काफ़ी दिन आपका चल जाएगा बिना ओवरलॉक के। तो आपने कंधी जो है इसी तरह से जोड़नी है। तो देखिए अब दूसरे साइड की भी मैं इसी तरह से जोड़ के आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये देखिए और फिनिशिंग देख सकते हैं आप लोग कितनी अच्छी आई है। और ये हमारा बैक साइड है। और अब हम क्या करेंगे, अब मैं इसको पहले खोल कर आप लोगों को दिखा देती हूँ। हमने इसको खोल कर सीधा रखना है। ये देखिए हम इसको ऐसे सीधा रखेंगे और अब जो हमारे आर्म होल है ना वहाँ पर हम पट्टियाँ लगाना शुरू करेंगे। ये देखिए यहाँ पर, तो जैसे हमने सेम नेक में लगाई थी अपनी जो पट्टी है हमारी, उसको ऐसे डबल फोल्ड करके मैं एक बार और बता देती हूँ आप लोगों को। ये देखिए पहले इसको कट कर कर हम ऐसे सीधा करेंगे और इसको ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और जैसे हमने नेक पर लगाई थी वैसे ही हम यहाँ पर आर्म होल पर इस तरह से ऐसे इसको पकड़ेंगे और सिंपली सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से। और यहाँ पर भी आपने ध्यान रखना है कि आपने अपनी पट्टी को खींचना नहीं है। इसी तरह से हम पूरे शोल्डर पे जो सॉरी पूरे आर्म होल पर इस तरह से निशान लगा देंगे और एक्स्ट्रा कट कर देंगे। और अब यहाँ पर भी हम ऐसे कट लगाएंगे। ये कट लगाना ना भूलें आप, वरना आपका अच्छे से नहीं बैठेगा। तो देखिए पूरे पर मैं ऐसे ही कट लगा दूंगी।
और अब इसको भी हम जो है पीछे की साइड ऐसे फोल्ड कर देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब इस पर भी हमने टॉप स्टिच लगा देनी है। और टॉप स्टिच आपको पता ही है कि ये ऊपर रहेगी हमारी, तो हमने बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ लगानी है। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए पूरा जो हमारा आर्म होल था उस पर मैंने टॉप स्टिच लगा दी है। और अब मैं इसको पीछे की साइड करूँगी। तो देखिए यहाँ पर आप तुरपाई भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल आपके ऊपर है, आप चाहें तो इस पर तुरपाई करें या आप इस पर सिलाई कर लें। ये देखिए यहाँ पर मैं इस पर सिलाई करूँगी क्योंकि वो ज़्यादा मजबूत भी रहेगा और अंदर की साइड रहेगा तो दिखेगा भी नहीं। तो इसलिए मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि जब भी, भी आप लाइनिंग वगैरह पर ऐसे पट्टियाँ लगाकर बना रहे हैं तो आप यहाँ पर जो है सिलाई ही किया कीजिए क्योंकि वो थोड़ा मजबूत रहता है। तो देखिए मैंने जो है एक आर्म होल पर ऐसे लगा ली है और दूसरे आर्म होल पर आर्म होल पर भी मैंने इसको लगा लिया है। और अब हम इसकी फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। और मैंने बोला था ना, देखिए आप कितनी फिनिशिंग के साथ यह ये हमारा आया है। मैं आपको एक बार और दिखा देती हूँ। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपका बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ बनेगा। तो चलिए अब हम जो है हमारी फिटिंग की सिलाई लगाते हैं। तो देखिए मैंने इसको उल्टा कर लिया है इस तरह से। और अब ये जो हमारा निशान लगा हुआ है हमारी हिप तक, मैं वहाँ पर ऐसे सिलाई लगा दूँगी। हमने फ्रंट और बैक को इस तरह से ऐसे पकड़ना है और सिंपली सिलाई लगाते जाना है। और जब भी, भी आप सिलाई शुरू किया कीजिए तो वहाँ पर पक्का कर ली कर, करिया करा कीजिए। और जब आप इसको जैसे यहाँ पर हमने हिप पे रोकनी है तो यहाँ पर भी पक्का किया कीजिए। ये देखिए इस तरह से। तो ये हमारी एक साइड हो गई है सिलाई। और अब इस साइड भी पलट कर मैं पहले निशान लगा लूँगी। तो ऊपर से हमने एक इंच मार्जिन छोड़ा था तो मैं एक इंच पर ऐसे निशान लगाऊंगी। और ये हमारा निशान है वेस्ट लाइन का, तो वेस्ट लाइन पर भी मैंने एक इंच मार्जिन छोड़ा था। तो देखिए इस तरह से मैं इन दोनों निशानों को ऐसे मिला दूंगी। और जो हिप है हमारी, यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच मार्जिन छोड़ा था तो मैं डेढ़ इंच पर ऐसे निशान लगाऊंगी। और अब वेस्ट लाइन को हिप लाइन से ऐसे ऐसे मिला दूंगी, ये देखिए इस तरह से। और अब वैसे ही हमने फ्रंट और बैक को ऐसे पकड़ना है और सिंपली सिलाई लगा देनी है। और शुरुआत जब करेंगे तो हमने यहाँ पर पक्का करना है, फिर अपनी सिलाई लगानी है। और जब हम इसको एंड करेंगे तब हमने पक्का करना है, ठीक है जी। तो अब आप लोग देख सकते हैं जो हमारी दोनों साइड्स थी वहाँ पर हमने फिटिंग की सिलाई लगा ली है। ये देखिए इस साइड भी और इस साइड भी। अब हम जो है इसमें दामन फोल्ड, दामन सॉरी दामन या चाक जो भी आप कहते हैं, हम वो फोल्ड करेंगे इसमें। तो देखिए हमने इसको ऐसे उल्टा के नीचे की साइड से, मतलब बॉटम वाली साइड से इसको ऐसे रख लेना है। ये देखिए ये हमारा बॉटम है। तो अगर आपकी ऐसे किनारी ना हो तो आपने इसको पहले ऐसे फोल्ड करना है और फिर इस तरह से फोल्ड कर कर यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। बट मेरी किनारी है तो मैं इस पर सिलाई नहीं लगाऊंगी, इसको ऐसे ही रहने दूंगी। सिर्फ मैं जो हमारे चाक हैं उसको फोल्ड करूंगी। तो देखिए चाक फोल्ड करने के लिए हमने सबसे पहले क्या करना है, ऐसे सिंगल कर लेंगे हम इसको नीचे से, ये देखिए इस तरह से।
और जो हमने मार्जिन छोड़ा था नीचे से चाक के लिए, वो हमने डेढ़ इंच छोड़ा था। तो देखिए डेढ़ इंच पर मैं ऐसे निशान लगा लूँगी। ये देखिए इस तरह से हिप तक जो है हमने डेढ़ इंच पर ऐसे निशान लगा लेना है। और अब जो हमारा डेढ़ इंच का निशान था वहाँ तक हमने ऐसे एक बारी फोल्ड करना है एंड then again दो बारी ऐसे फोल्ड करना है दूसरी बार। और इस पर हम सिलाई लगाते जाएँगे। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए अब उसी निशान के अकॉर्डिंग मैं आगे इसको फोल्ड करती जाऊँगी और इसको सिलती जाऊँगी। ये देखिए इस तरह से। और अभी आप देखेंगे कितनी फिनिशिंग के साथ जो है हमारा दामन फोल्ड होगा। ये देखिए उसी निशान के अकॉर्डिंग ऐसे एक बार और फिर ये ऐसे दूसरी बार और फिर हमने सिलाई लगा देनी है। अगर आप इस तरह से निशान लगाकर फोल्ड करेंगे ना तो कभी भी जो मतलब एक तरह से ऐसे तिरछा हो जाता है, जो कान वगैरह आ जाती है हमारे दामन में, वो कभी भी नहीं आएगी। अब देखिए ये जो हमारा हिप वाला हिस्सा है, यहाँ से भी हमने इसको ऐसे ही फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ तक। और जब हमारी हिप की सिलाई जहाँ तक हमने लगाई थी वहाँ तक ये आएगा, इसको हमने यहाँ पर ऐसे रोकना है और अपनी सुई फंसानी है और बूट ऊपर करना है और इस तरह से इसको ऐसे घुमा लेना है। और अब जो हमारी दूसरी साइड है उसको भी हम ऐसे, हमारा ऑलरेडी निशान लगा हुआ है तो उसको हम ऐसे एक बारी फोल्ड करेंगे और फिर दूसरी बारी, और यहाँ पर हम ऐसे सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए ऐसे, और फिर हम अपना बूट ऊपर करेंगे और इस तरह से इसको ऐसे घुमा लेंगे। और अब अगेन हम इस वाले निशान के अकॉर्डिंग इसको ऐसे पहली बार फोल्ड करेंगे और अब ये दूसरी बार, ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से जो है हमारा चाक बहुत ही ज़्यादा अच्छे से और बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग से जो है फोल्ड होता है, आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए इसी तरह से जो है मैं नीचे तक इसको फोल्ड कर दूंगी। ये देखिए चाहे आपका आड़ा कपड़ा हो चाहे आपका सीधा कपड़ा हो, कैसे भी कपड़े में कटिंग हो, अगर आप ऐसे निशान लगा के करेंगे तो कभी भी आपका भागने वाला नहीं है इधर उधर, ना ही झोल आने वाली है। तो ये देखिए जो है हमारा चाक फोल्ड हो चुका है एक साइड का। अब दूसरी साइड का भी मैं इसी तरह से फोल्ड कर लूँगी और मैं आपको दिखा देती हूँ कि ये कितनी फिनिशिंग के साथ और बिल्कुल एक बराबर जो है हमारा फोल्ड हुआ है। ये देखिए अब इस साइड भी मैं ऐसे ही फोल्ड कर लूँगी और उसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूँ। तो देखिए अब हमने दोनों साइड जो है अपना जो चाक है वो फोल्ड कर लिए हैं और जो हमारी इनर है वो बनकर तैयार है। तो देखिए हमारी इनर बनकर तैयार है। I hope कि आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल होगा और आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया हो और हेल्पफुल हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और कोई वीडियो सजेशन हो तो नीचे कमेंट जरूर करिएगा। तब तक के लिए अल्लाह।